एक कंपनी की financial statements में बेशुमार तरह की चीज़ें होती हैं, including the statement of comprehensive income, statement of financial position, notes to the accounts, statement of changes in equity, और एक बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट होती है which is called statement of cash flows. Cash flow statement कैसे बनती है? IAS 7 guidance provide करता है Cashflow statement बनाने के लिए। बेसिक्स ऑफ गाइडेंस क्या है कि जब भी आप Cashflow statement बनाएंगे तो आप अपने कैश की और CashEquivilents की मूवमेंट्स को एनालाइज करेंगे इनटू operating, investing और Financing activity. Operating activities में आप क्या करेंगे? Operating activities में आपके पास दो चॉइसेस हैं, you can go for direct method, you can go for indirect method. Practically use होने वाला ज़्यादा मेथड कौन सा है? Indirect method. क्यों? क्योंकि financial statement से, पीएनएल से, बैलेंस शीट से indirect method के थ्रू कैश फ्लो एस्टेब्लिश करना ज़्यादा आसान है। अब नाउ आज का जो मेरा वीडियो का मकसद है वो ये है कि मैं आपको लॉजिक एक्सप्लेन करूं कि Cashflow statements में जो चंद adjustments होती है ना Working Capital की, वो adjustments के पीछे लॉजिक क्या है, रीज़न क्या है। तो हम ज़रा देखते हैं इस एग्जाम्पल के थ्रू कि आपके सामने एक कंपनी का profit and loss account given है और बैलेंस शीट के थोड़े से एक्सट्रैक्ट गिवन है। अब अगर मुझे ये रिक्वायरमेंट हो कि मुझे यहाँ पे Cashflow statement बना के दी जाए, तो Cashflow statement बनाने के लिए आपको पता है सबसे पहली चीज़ कि आपका जो कैश फ्लो का जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है indirect method में, that is the profit before tax. So मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि ये जो 7000 है ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स है, तो मैंने क्या कर लिया, मैंने यहाँ पे 7000 को मेंशन कर दिया। अब नाउ ये जो तमाम चीज़ें हैं, recieveable, payable, inventory वगैरह वगैरह वगैरह, इन सब की adjustments क्या होती हैं, तो उसके लिए बच्चों को समझाने के लिए, क्योंकि यूजुअली स्टूडेंट की अंडरस्टैंडिंग इतनी, स्टूडेंट का इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी शायद इतनी ज़्यादा नहीं होती कि वो फॉर द फर्स्ट टाइम समझ सके कि इसके पीछे लॉजिक क्या हो, इसलिए टीचर्स आसानी पैदा करने के लिए आपको कुछ रूल्स सिखाते हैं। और वो रूल्स क्या सिखाते हैं? वो रूल्स ये सिखाते हैं कि देख बेटा, अगर एसेट बढ़ेगा तो तेरा कैश डिक्रीज होगा, और वाइस वर्सा, यानी कि अगर एसेट कम होगा तो समझ कैश बढ़ेगा। सेकेंड रूल आपको ये सिखाया जाता है कि अगर फॉर एग्जांपल लाइबिलिटी आपकी है तो लाइबिलिटी में direct रिलेशन है कि लाइबिलिटी बढ़ेगी तो कैश बढ़ेगा, लाइबिलिटी कम होगी तो कैश भी कम होगा। ये रूल सिखा दिया जाता है और इस रूल के तहत हम अपनी Cashflow statement बना लेते हैं और बिल्कुल सही बनती है। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले इसी रूल को इस्तेमाल करते हुए कैश फ्लो बनाएंगे। तो आप देखें आपका recieveable ओपनिंग जो था वो 15,000 था, क्लोजिंग recieveable 20,000 है, कितने का फ़र्क आ रहा है? 5,000 रुपये का। तो आप क्या करेंगे, आप 5,000 रुपये के इंक्रीज इन recieveable है, recieveable क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है। कितने से इंक्रीज हो रहा है भाई? 5,000 से। Recieveable क्या है? एसेट है। एसेट बढ़ रहा है तो क्या होगा, कैश के अंदर ऑपोजिट चेंज आएगा, यानी हम ट्रीट करेंगे कैश कम होगा।
Payable टेन थाउजेंड से थर्टीन थाउजेंड हो रहा है, मतलब थ्री थाउजेंड का चेंज आ रहा है, तो पेएबल में क्या हुआ? इंक्रीज हुआ। कितना इंक्रीज हुआ भाई? थ्री थाउजेंड का हमने क्या कर दिया? ऐड कर दिया। अच्छा, फिर क्या हुआ? फिर आपके पास inventory ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड से नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड हुई, थ्री थाउजेंड का inventory में चेंज आया। Inventory क्या है? Inventory एसेट है, एसेट कम हो रहा है, कम हो रहा है तो कैश बढ़ रहा है, यानी ऐड करो। सो बेसिकली जो इंक्रीज इन recieveable है उसको माइनस हो जाएगा, इंक्रीज इन payable ऐड होगा, डिक्रीज इन inventory ऐड होगा। रिजल्टिंगली आपके पास क्या आ जाएगा? Cash generated from operation. तो जिसको अगर आप सम अप करो तो seven thousand plus three thousand plus three thousand minus five thousand, तो रिजल्टिंगली कितना होता है? आ, मेरे ख्याल में ये टेन थाउजेंड और plus three thousand eleven thousand minus five thousand, ऐसे ही कुछ, सात तीन दस दो हज़ार, ये एट थाउजेंड हो गया। तो cash generated from the operations कितना हो गया? एट थाउजेंड हो गया। अब जब ये cash generated from operations eight thousand हो गया तो हम क्या करते हैं इसमें, हम opening cash and cash equivalent add कर देते हैं, ये पाँच हज़ार रुपये का। तो जब हम इसमें ये पाँच हज़ार रुपये एडअप कर देंगे तो eight plus five thirteen thousand हमारा कैश फ्लो आ गया। अब ना बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, ये समझना कि भाई ये किसने कहा कि जो ना वो एसेट बढ़ेगा तो कैश कम हो जाएगा, एसेट कम होगा तो कैश बढ़ जाएगा। ये लॉजिक के पीछे कोई रीज़न है? हाँ रीज़न है, समझाता हूँ। देखो पहला एक कॉन्सेप्ट समझ लो, वो ये है कि तुम प्रॉफिट से स्टार्ट होके कैश पे पहुंच रहे हो, तुम प्रॉफिट को बेस बना रहे हो और तुम कैश पे पहुंच रहे हो। इसका मतलब पता है क्या? इसका मतलब ये सेल्स है ना, ये सेल्स फोर्टी थाउजेंड की ऐड हो रही है ना, इसका मतलब सेल्स ऐड हो रही है तो प्रॉफिट बढ़ रहा है। तो हमारी अजम्पशन ये होती है कि प्रॉफिट बढ़ रहा है तो कैश भी बढ़ रहा है, कैश भी बढ़ रहा है। यानी हमारा यहाँ पे पॉइंट ये है कि ये जो सेवन थाउजेंड प्रॉफिट आया ना, इस करंट ईयर में हमने सेवन थाउजेंड कैश जनरेट किया, ये अजम्पशन है। This is the starting point. अब ना लॉजिक समझना, लॉजिक समझाऊंगा आपको। वो लॉजिक ये है कि देखो बात सुनो, ये प्रॉफिट, ये प्रॉफिट याद रखना, इसकी शक्ल याद रखना, क्योंकि मेरे पास जगह थोड़ी सी कम है तो मैं यहीं पे वर्किंग करूंगा। आप देखें, समझें, सबसे पहली चीज़ तो ये कि आप बना लें recieveable का टी अकाउंट। जब आप recieveable का टी अकाउंट बनाएंगे तो आपके पास ओपनिंग recieveable जो है वो आपके पास ओपनिंग recieveable फिफ्टीन थाउजेंड का है और जो आपका क्लोजिंग recieveable है वो ट्वेंटी थाउजेंड का है।
आपकी जो सेल्स थी जिसमें हम अजम्पशन ले रहे हैं कि सारी की सारी सेल क्रेडिट सेल थी, वो दैट वाज 40,000। सो रिजल्टिंगली ये जो बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा ये तुम्हारे पास क्या आ जाएगा, ये तुम्हारे पास कैश आ जाएगा। और वो जो कैश होगा तुम्हारा वो कितना था, that is actually going to be what, 35,000। अब देखो बात सुनना, तुम याद करो कि तुमने प्रॉफिट में सेल्स कितनी रिकॉर्ड करी थी, 40,000, यानी कि इस सेल्स का इंपैक्ट तुम्हारे प्रॉफिट पे क्या था, 40,000 से प्रॉफिट बढ़ रहा था इस सेल से। लेकिन अगर एक्चुअली कैश देखा जाए कितना मिला है, एक्चुअली कैश देखा जाए 35,000 मिला है। हमने प्रॉफिट पे कितना इंपैक्ट डाला, 40,000। तो नेट जो ये जो 5,000 रुपए का जो फर्क है ना, ये 5,000 रुपए के इफेक्ट को आपको एलिमिनेट करना पड़ेगा। कहाँ से एलिमिनेट करना पड़ेगा? आपको अपने प्रॉफिट की कंप्यूटेशन से एलिमिनेट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये तो मिला ही नहीं है। हम क्या कर रहे हैं, दोबारा याद करो, हम प्रॉफिट को बेस बना रहे हैं और कैश पे पहुंच रहे हैं। क्या कर रहे हैं? प्रॉफिट को बेस बना रहे हैं, कैश पे पहुंच रहे हैं। इसका मतलब पता है क्या हुआ, हमने कहा प्रॉफिट में ये पूरा 40,000 का इंपैक्ट है, 35,000 कैश मिला है, 5,000 नहीं मिला। तो जब नहीं मिला तो रिमूव कर दो। तो रिमूव करने की वजह से क्या हुआ, देखो माइनस हो गया एक पॉइंट, एक पॉइंट तो ये हो गया। तो recieveable के थ्रू जितना कैश मिला है ना वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए, इसीलिए हम एडजस्टमेंट करते हैं। तो इस एडजस्टमेंट में ये सब कुछ कवर हो जाता है। अगली पॉइंट, अगला पॉइंट आ जाए payable का। आप देखें आपका सप्लायर का ओपनिंग बैलेंस कितना है, 10,000। क्लोजिंग बैलेंस कितना है, 13,000। परचेज कितनी है, 30,000। सो ये जो बैलेंसिंग फिगर है जो कि 27,000 है, ये तुमने क्या करा है, ये तुमने सप्लायर को एक्चुअली कैश पे किया। अब बड़ी इंपॉर्टेंट बात समझना, देखो तुमने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जब कैलकुलेट करते हो तो तुम्हारे COGS में 30,000 रुपए का एक्सपेंस आया है बिकॉज ऑफ दिस परचेजेस। ये जो 30,000 रुपए की परचेजेस है ना, ये पूरी COGS में जाती हैं, यानी कि ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेज। तो परचेज तो पूरी 30,000 रुपए आई, पैसे कितने दिए हैं, 27,000। प्रॉफिट एंड लॉस में इंपैक्ट कितना डाला है, 30,000। पैसे कितने दिए, 27,000। तो आपने क्या कर दिया, आपने प्रॉफिट को टोटल 30 से कम किया है, हालांकि आपकी जेब से पैसे कितने गए, 27। तो नेट जो 3000 का इंपैक्ट है ना, वो आप क्या करोगे, ऐड करोगे, ऐड करोगे। तो आप देखें इंक्रीज इन payable ऐड हो रहा है। क्या हम कह रहे हैं भाई कैश का इंपैक्ट ही नहीं है, कैश दिया 27, रिकॉर्ड करा है COGS में 30। बात समझ में आ रही है? आखिरी, आखिरी पॉइंट ये है कि inventory. अच्छा अब ज़रा थोड़ा सा बात समझना inventory की। वो बात ये समझना कि जब हम inventory की बात करते हैं ना, तो inventory में कॉन्सेप्ट क्या है।
inventory या तो आपने कैश पे खरीदी होगी या फिर आपने क्रेडिट पे खरीदी होगी। inventory आपने या तो कैश पे खरीदी होगी या फिर क्रेडिट पे खरीदी होगी। अगर आप देखें तो आपका कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड में क्या आता है? ओपनिंग स्टॉक ऐड होता है, कितना था? 12,500। क्लोजिंग स्टॉक लेस होता है, कितना था? 9,500। तो अगर आप देखें तो नेट तीन हज़ार रुपये जो है इस inventory का COGS में जा रहा है, यानी inventory की जो मूवमेंट है वो तीन हज़ार रुपये COGS में जा रही है। COGS में तीन हज़ार रुपये जाने का मतलब है कि इससे प्रॉफिट तीन हज़ार रुपये कम हो रहा। अब मेरा आपसे सवाल है, क्या पैसे दिए हैं? क्या पैसे दिए हैं? आपने कहा जितने पैसे दिए ना वो परचेजेस में कवर होगा और वो payable के एडजस्टमेंट में कवर होगा। अगर कैश पे परचेज करिए वो परचेजेस में आ रही है, क्रेडिट पे करिए तो payable के एडजस्टमेंट के थ्रू कैश फ्लो में आ चुका। तो इसका मतलब यह है कि जो inventory है ये तीन हज़ार रुपये से तुम्हारे प्रॉफिट को कम कर रही है और ये सिर्फ एक, ये सिर्फ एक नॉन कैश एडजस्टमेंट है जो तुम्हारे प्रॉफिट में आई हुई। तो इस नॉन कैश एडजस्टमेंट को तुम क्या करोगे, रिमूव करोगे। तुमने कहा जी मैंने प्रॉफिट तीन हज़ार रुपये से कम किया हुआ है, तो कम किया है ना, तो एक काम करो कैश फ्लो कैलकुलेट करने के लिए तीन हज़ार रुपये बढ़ा दो। तो भाई देखें, बात समझिएगा थोड़ी सी। आज का जो हमारा वीडियो का मकसद था वो मकसद ये था कि हम Cashflow statement में working capital की चेंजेस इनकॉर्पोरेट करते हैं, recieveable, payable और at the same time inventory. इन तीनों की एडजस्टमेंट जब हम करते हैं ना तो हम रट्टे के थ्रू करते हैं। वो रट्टा क्या होता है? एसेट बढ़ेगा, कैश कम होगा, एंड वाइस वर्सा। लाइबिलिटी में क्या है? लाइबिलिटी बढ़ेगी कैश बढ़ेगा, लाइबिलिटी कम होगी कैश कम होगा। इस रट्टे के पीछे लॉजिक क्या है? लॉजिक मैंने आपको आज एक्सप्लेन कर दिया। सो होपफुली आप लोगों को समझ में आया होगा। अपना खूब ख्याल रखिएगा, इंशाअल्लाह अनकरीब दोबारा मिलेंगे। Thank you very much.